दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Pradeep Kumar Singh, senior orthopaedic consultant, आप सभी लोगों का Om Sai ortho and physio centre में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि जो लोग plaster लगाए हों, चाहे हाथों में लगाए हों चाहे पैर में लगाए हों, तो उनको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और कब उनको doctor से मिलने की ज़रूरत है। तो सबसे पहला सावधानी ये है कि अगर हम हाथ में सपोज करो plaster लगाए हों तो उनको उंगलियों को खूब चलाना चाहिए। जितना फिंगर मूवमेंट करेंगे उतना स्वेलिंग डिक्रीज होगा। दूसरा, पानी नहीं जाना चाहिए plaster के अंदर, चाहे पैरों में भी पानी ना जाए और हाथों में भी पानी जाए। नॉर्मली पानी आगे से जाता है या फिर ऊपर से जाता है, नहाते समय या फिर यूज कर रहे हैं बेसिन में तब पानी जाता है। तो दूसरा, पानी भी कोशिश करना चाहिए ना जाए। अगर पानी बाई चांस चला जाता है तब फिर doctor से मिलने की ज़रूरत होती है। तीसरा होता है कि उसके अंदर कोई नुकीले, अगर खारिश हो रही है, कुछ हो रही हो, तो उसके नुकीले चीज़ को से अंदर खारिश नहीं करना है और न ही कोई स्प्रे अंदर डालना है, न ही कोई पाउडर डालना है, क्योंकि ये डालने से क्या होता है कि कभी-कभी स्किन के अंदर ईचिंग बढ़ जाती है, कभी-कभी बर्निंग सेंस, जलन होने लगता है और नुकीली चीज़ से डालने पर अंदर स्किन के ऊपर कई बार घाव हो जाता है जो आगे चल के प्रॉब्लम करता है। दूसरा यह होना चाहिए कि एक तो plaster को अपने मर्जी से काटना नहीं चाहिए। कभी-कभी लगता है कि जी plaster लंबा है उसको जो छोटा कर दिए जी, यहाँ तक plaster लगा उसको छोटा करके यहाँ कर दिए, ये भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर plaster की साइज़ छोटा करेंगे तो plaster जिस काम के लिए लगाया गया है, हड्डी को सेट करके रखने के लिए, वो काम नहीं हो पाएगा, हड्डी अपनी जगह से हटने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। और नेक्स्ट Precaution ये है कि plaster के ऊपर वजन नहीं देना चाहिए। doctor जब तक वजन देने से मना करें तब तक वजन नहीं देना चाहिए। doctor कहें कि वन वीक बाद, टू वीक्स बाद वजन देना है तो वजन दे सकते हैं। जब तक doctor कहें वजन नहीं देना है उस समय क्रचेज का यूज करें, जिसको कहते हैं बैसाखी या वॉकर का यूज करें। ये हमें सावधानी में ये ज़रूर रखना है, अपने मर्जी से वजन नहीं देना है। कि कुछ ऐसे Fracture होते हैं जिसमें अगर पेन अगर ज़्यादा होता है या फिर plaster पर वजन जल्दी दे देते हैं तो plaster कई बार टूटने का डर होता है और कई बार अंदर हड्डी अपनी जगह से हटने का डर होता है। और नेक्स्ट मैं बताऊंगा कि अब किस कंडीशन में हमको doctor से मिलना चाहिए। दोस्तों, अगर कोई plaster लगाया हो और 24 घंटे बाद भी अगर plaster के अंदर टाइट फील हो रहा हो, बहुत ज़्यादा लग रहा हो कि टाइट हो रहा हो और अंदर ईचिंग हो रहा हो, बर्निंग हो रहा हो और पेन किलर खा के भी दर्द नहीं कम हो रहा हो, तो ज़रूर doctor से मिलना चाहिए। चाहे हाथों के plaster में हो रहा हो या पैर के plaster में हो रहा है तो ज़रूर जाएं, क्योंकि कभी-कभी स्वेलिंग की वजह से अंदर ब्लड सर्कुलेशन गड़बड़ होने का डर होता है। तो इसलिए ऐसे कंडीशन में वेट नहीं करें, सीधे हॉस्पिटल या डॉक्टर्स में जाके मिलें। दूसरा होता है कि अगर बहुत लगातार जलन हो रहा हो, ईचिंग हो रहा हो, ईचिंग के लिए जैसे हम कई बार दवाइयाँ देते हैं, सिट्रीजिन की गोली देते हैं, उसको खा के भी ईचिंग नहीं जा रहा हो तो ज़रूर फिर doctor से मिलें। तीसरा होता है कि उंगलियों के अंदर सूजन आ रही हो, चाहे हाथ में चाहे पैर में, उंगलियां बहुत टाइट हो रही हो, स्वेलिंग बढ़ रहा हो, या फिर उंगलियों का रंग बदल रहा हो, जैसे उंगली जैसे लग रहा फिंगर लग रहा है नीला हो रहा हो या फिर लग रहा सफ़ेद हो रहा हो, तो ये भी एक बैड साइन है। इसको ज़रूर जाना चाहिए doctor के पास कि कई बार उंगलियां नीली पड़ती है तो अंदर ब्लड सर्कुलेशन टाइटनेस की वजह से कम होता है, तभी ऐसा होता है। तो अगर टाइमली अगर doctor के पास नहीं गए तो कई बार हाथ को ख़राब होने का डर होता है। चौथा होता है अगर plaster ढीला हो जाए, कभी-कभी plaster लगाए हुए और लूज हो गया तो मरीज को लगता है कि अरे ठीक है ठीक है, लेकिन लूज हो जाए तभी doctor से मिलना चाहिए कि अगर लूज हो जाता है तो plaster हटा के दोबारा री plaster करना पड़ता है, जिससे कि हड्डी अपनी जगह पर सेट हो। ढीला होता है तो हड्डी फिर हिलने लगेगी, फिर माल union या नॉन union के चांसेस होते हैं। और या plaster टूट जाए तब भी doctor से जाके मिलना चाहिए, क्योंकि टूट जाता है या फिर ढीला हो जाता है तो भी हड्डी अपनी जगह से हटने का डर होता है। लास्ट में एक Precaution और है कि अगर plaster के अंदर से स्मेल आए, फाउल स्मेल आए, गंदी जैसे लगा बदबू आ रही है, पस की तरह अगर महसूस हो रहा है, फीलिंग हो रहा है, तो ज़रूर doctor से मिलें, क्योंकि कई बार अगर ऐसी पस आ रहा हो या पस की तरह स्मेल कर रहा हो तो कई बार plaster के अंदर घाव हो जाता है, पस बन जाता है, तब ऐसा होता है। इस कंडीशन में हमको plaster खोल के चेक करना होता है कि कहीं अंदर घाव तो नहीं है। अगर ऐसा होता है तो उसको खोल के सफाई करके फिर हमको आगे का plaster कच्चा लगाना है, पक्का लगाना है जिसको कहते हैं, वो उसी हिसाब से फिर लगाते हैं। तो दोस्तों यही है, plaster के मरीजों को ये सावधानियां ज़रूर रखना है, क्योंकि ये सावधानी रखेंगे तभी उनका plaster के अंदर हड्डी प्रॉपर तरीके से ठीक होती है, जुड़ती है। और मेरा वीडियो ये अच्छा लगा तो ज़रूर आप लोग लाइक और SUBSCRIBE करें। Thank you.